नमस्कार दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न पत्र समीक्षा के खंडों में। ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रीय वन नीति उन्नीस सौ बावन के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा वन का संवर्ग नहीं? आसान सा प्रश्न है। एनसीईआरटी में साफ साफ लिखा है कि राष्ट्रीय वन, संरक्षित वन, ग्राम वन <clears throat> ये सब आते हैं। राष्ट्रीय उद्यान जो है नेशनल पार्क, ये इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरिया है, ये आपका राष्ट्रीय उद्यान वन का संवर्ग नहीं है। समझ रहे हैं आप? देखिए ये कॉमन सेंस की भी एक बात है। दो में तो वन वन लिखा हुआ तो वन का संवर्ग ऐसे ही हो गया, तीनों में वन वन ही लिखा हुआ है, एक में उद्यान लिखा हुआ है तो वन का संवर्ग नहीं है। वैसे भी ये आसान सा प्रश्न है। तो मेरा जो उद्देश्य था आपको बताने का ये था कि आप थोड़ा लॉजिक लगाएंगे ना तो दस बीस सवाल तो लॉजिक से हल हो जाएंगे। देखिए वन वन वन, इसमें उद्यान है, राष्ट्रीय उद्यान यानी कि नेशनल पार्क। नेशनल पार्क इसका उद्देश्य क्या था? इसका उद्देश्य वन को बढ़ाना थोड़ी है। नेशनल पार्क का मतलब है इन्वायरमेंट और इकोलॉजी को एक होलिस्टिक अप्रोच में सुरक्षित करना, ठीक है। ये आपका रीजनिंग का क्वेश्चन है, इसको मैं डिस्कस नहीं करूंगा। रीजनिंग आप सब पढ़ते होंगे, बहुत आसान सा सवाल। आगे बढ़ते हैं, ये भी रीजनिंग का सवाल है, इसको भी छोड़ दी, मैं, मैं छोड़ देता हूँ, आप इसको आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। रीजनिंग और मैथ, मैथ और रीजनिंग। देखिए अगर आप RO का एग्जाम देने जा रहे हैं तो डेली कम से कम पचास क्वेश्चन आप सॉल्व किया कीजिए, क्योंकि बिना अभ्यास से विषम शास्त्र है। अगर आप बिना अभ्यास किए जा रहे हैं तो बहुत मुश्किल आने वाली है, चाहे जितने बड़े तुर्रम खां हो, आपका सवाल वहाँ पे आसानी से सॉल्व नहीं होगा। समय की कमी रहती है। घर पे ले आएंगे यही सब मैथ रीजनिंग के सवाल तो आप सॉल्व कर ही लेंगे, वहाँ पे समय की कमी है ना, प्लस दबाव है, प्रेशर है, तो उस प्रेशर में आपको परफॉर्म करना है, उसके लिए आपके पास प्रैक्टिस अच्छी होनी चाहिए। तो डेली पचास क्वेश्चन आप मैथ रीजनिंग के किया करिए। आगे बढ़ते हैं, देखिए ऊर्जा उत्पादन के निम्नलिखित साधनों पर विचार कीजिए। इसमें भारत के प्रतिष्ठित क्षमता में उसके प्रतिशत के अनुसार अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। ये कैसा प्रश्न है? आसान सा प्रश्न है। अब आप पूछेंगे आसान सा प्रश्न क्यों है? देखिए आपको सबको पता है कि डीजल सबसे ज़्यादा हमारे यहाँ पे यूज होता है, ठीक है। और प्रश्न पूछा है अवरोही क्रम में। अवरोही क्रम का क्या मतलब होता है? मतलब ज़्यादा से कम, ज़्यादा से कम। तो सबसे ज़्यादा आप सबको पता है कि स्थापित क्षमता का प्रतिशत पूछा है ना, भारत में ऊर्जा उत्पादन की कुल प्रतिष्ठापित क्षमता में उनके प्रतिष्ठापित क्षमता पूछा है। तो डीजल हमारे यहाँ सबसे ज़्यादा उपयोग होता है, लेकिन कहाँ से, ये क्या भारत में उत्पादन होता है? नहीं, अस्सी प्रतिशत इसका इंपोर्ट होता है। तो देखिए हमारे दिमाग में सबसे पहले आ सकता है कि चार होना चाहिए बढ़ते से, नहीं चार क्यों नहीं होगा? क्योंकि डीजल हमारे यहाँ मैक्सिमम इंपोर्ट किया जाता है। प्राकृतिक गैस का हालांकि हमारे यहाँ उत्पादन होता है अच्छी खासी मात्रा में, रवा गैस फील्ड है, तनोट है, ये सब गैस फील्ड्स हैं, लेकिन डीजल हमारे यहाँ सर्वाधिक इंपोर्ट किया जाता है। तो भारत में तो इसकी क्षमता नहीं है, तो चार आप ऐसे ही रूल आउट कर दीजिए। अब आते हैं नाभिकीय <clears throat> नाभिकीय ऊर्जा उत्पादन में भी हम क्षमता के हिसाब से बहुत कम है। क्यों? क्योंकि हमारे यहाँ नाभिकीय जो अभी रिसोर्सेज हैं, यूरेनियम, थोरियम, वो उपलब्ध तो हैं, लेकिन हम ऊर्जा उत्पादन नहीं कर पाते हैं, तो ये भी उससे कम है। तीसरा बचता है प्राकृतिक गैस और जल। देखिए, जल की स्थापित क्षमता हमारे यहाँ इन चारों में सर्वाधिक है। तो सबसे पहला हो गया एक, नंबर दूसरा पे आ जाएगा प्राकृतिक गैस, क्योंकि प्राकृतिक गैस के भंडार हमारे पास बहुत सारे हैं। फिर तीसरा आएगा नाभिकीय, क्योंकि थोरियम यूरेनियम के भंडार हमारे पास अच्छे खासे हैं। और चौथा आएगा डीजल, क्योंकि हम सबसे ज़्यादा इंपोर्ट करते हैं। तो चार सबसे बाद में आ गया, तो बी और सी से पहले ही ऑप्शन आपका डिक्लेयर था। आगे बढ़ते हैं। देखिए, ये भी रीजनिंग का सवाल है, ठीक है, ये आप खुद से प्रैक्टिस करेंगे, सवाल सॉल्व हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, ये सब रीजनिंग के ही सवाल हैं। यदि एक घन की, ये मैथ का है, यदि घन की प्रत्येक भुजा दस प्रतिशत कम कर दी जाए तो उसका आयतन कम हो जाएगा। देखिए, दस प्रतिशत भुजा कम कर दी जाए, यानी कि अब नई भुजा हो जाएगी नब्बे प्रतिशत ओरिजिनल की, और नब्बे प्रतिशत हो जाएगी तो घन क्या होता है? घन होता है आपका भुजा का क्यूब, भुजा का क्यूब। तो न, अभी नई भुजा हो गई नब्बे प्रतिशत, नब्बे प्रतिशत मतलब पॉइंट नाइन, पॉइंट नाइन का क्यूब कर देंगे तो कितना आएगा? Point two zero point zero zero two seven one ऐसा कुछ करके आएगा, तो वो सत्ताईस परसेंट आ ही जाएगा आपका। आसान से सवाल लगाएंगे, हल हो जाएगा। ये भी इसका रीजनिंग का ही, मैथ रीजनिंग का सवाल है। सामान्य पासा दो बार उछालने की प्रक्रिया में प्रायिकता प्रोबेबिलिटी पूछा है। हालांकि हम ये सब चीज़ें प्रोबेबिलिटी वगैरह पढ़ाएंगे, लेकिन अभी समय लगेगा इन चीज़ों में, तो आप खुद से भी पढ़, थोड़ा थोड़ा पढ़ते जाएंगे। मैथ रीजनिंग के अच्छे खासे सवाल आ रहे हैं, डेली कम से कम पचास क्वेश्चन आप प्रैक्टिस कीजिए, क्योंकि ये आपको जो एज देते हैं ना बाकी अभ्यर्थियों से, वो एज आपको यहीं से मिलेगा, बाकी कहीं से मिलेगा नहीं मैथ रीजनिंग से। और जिनकी मैथ रीजनिंग कमज़ोर है, जिनको लगता है कम हम नहीं कर पाएंगे लाख चाह कर भी, वो अपना जीएस इतना मजबूत कर लें, कंठस्थ कर लें कि 120 में से जीएस में 120 सॉल्व करके आए। देखिए, इसमें तो मैथ नहीं लगती कोई A B Z Y C D, ये तो रीजनिंग है, ये कोई भी आम जनमानस आप थोड़ा सा समझेंगे ना तो कर ले जाएंगे। मैथ थोड़ी टफ होती है बट रीजनिंग कोई टफ नहीं है। लुप्त संख्या ये भी रीजनिंग है, इसको आप आराम से सॉल्व कर सकते हैं। ये सब आसान प्रश्न है। दो संख्याओं का योग उनके वर्गों का अंतर है, दोनों में बड़ी संख्या कौन सी है, आसान सा प्रश्न है। ये भी मैथ का प्रश्न आसान है। आते हैं देखिए, यूपी में 2011 के भारत की जनगणना के अनुसार साक्षरता दर, आसान सा सवाल है। क्यों? क्योंकि अगर आप जनगणना पढ़े हैं और उत्तर प्रदेश की परीक्षा देने जा रहे हैं, यूपी के बारे में नहीं पढ़ के जा रहे हैं, तो फिर तो बहुत मुश्किल है कि आगे सिलेक्शन होना, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं। भारत के समस्त राज्यों में क्षेत्र क्षेत्रफल के अनुसार उत्तर प्रदेश का क्या स्थान है? बड़ा आसान सा सवाल है। सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल में राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, तब आता है आपका उत्तर प्रदेश। पांचवा स्थान किसका है? देखिएगा जरा। इन सब पहले पाँचवें स्थान पे पहले उत्तर प्रदेश छोटा था, किससे आंध्र प्रदेश जब पूरा एक में था, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, अभी तो अलग अलग हो गया। फिर आगे बढ़ते हैं, सवाल है, देखिए निम्नलिखित में से किस ज़िले में मार मृदा पाई जाती है? अब ये उत्तर प्रदेश सेंट्रिक क्वेश्चन है। साफ़ साफ़ परीक्षा वाणी उठाएँगे तो वहाँ पर मृदा वाले खंड में लिखा हुआ है ये सवाल। आसान सा प्रश्न है। फिर रीजनिंग का प्रश्न है, किस वर्ष भारतेंदु नाट्य अकादमी की स्थापना हुई? बड़ा आसान सा सवाल है। सब ये उत्तर प्रदेश वाली किताब में दिया हुआ है। ठीक है, वहीं से हर साल उसी किताब में से सवाल पूछेगा, परीक्षा वाणी में सब लिखा हुआ है। किस स्थान को सितार और सुरबहार संगीत के इमरान घराने के लिए जाना जाता है? आसान है, इटावा लिखा हुआ है ये। कौन सुमेलित नहीं है? फ़सल की प्रजाति, ये थोड़ा टफ क्वेश्चन है। अगर आप एग्रीकल्चर वाली जो छोटी बुकलेट है उसको एक बार ढंग से पढ़ के नहीं आए हैं, रट के नहीं आए हैं, तो ये थोड़ा सा मतलब टफ पड़ जाता है। <clears throat> देखिए ये भी रीजनिंग है, इसको छोड़ दीजिए। निम्नलिखित में से किसका जन्म आगरा में हुआ? आसान सा सवाल है। ठीक है, इतिहास की किताब में भी दिया हुआ है घटना चक्र में ये। राजकीय ललित कला अकादमी आसान है, लखनऊ में सबको पता है ये। मैथ रीजनिंग है। फिर शंभू महाराज को हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत की शिक्षा किसने दी? ये कठिन सवाल है। रहीमुद्दीन खान, इस तरह के सब मुझे नॉर्मल किताब में तो नहीं मिला। ठीक है, कौन परमवीर चक्र विजेता नहीं है? ये ऐसा सवाल है ना कि सब बहुत कठिन सवाल है। अब आप हर साल के परमवीर चक्र विजेताओं का नाम थोड़ी याद कर पाएँगे। देखिए योगेंद्र सिंह यादव, ये क्या है? ये तो पहलवान है, इनको परमवीर चक्र थोड़ी मिलेगा, इसका नाम आप काट सकते हैं। आपके पास बचता है संजय कुमार, नीरज कुमार, मनोज कुमार पांडे, ये सब चीज़ें आप देख सकते हैं। वैसे अब इसमें लिखा है मनोज कुमार पांडे को योगेंद्र सिंह यादव, संजय कुमार को यह सम्मान जुलाई में प्रदान किया गया था। ये बहुत कठिन सवाल है, इसको आप छोड़ ही दीजिएगा। जो चीज़ ना आए एकदम से ना, उसको आप छोड़ दीजिएगा। आपको 140 में 140 नहीं सवाल करना है। आगे बढ़ते हैं, ये मैथ का सवाल है। उत्तर प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री, बहुत आसान सवाल है, सुचेता कृपलानी। सर्वाधिक बार कौन मुख्यमंत्री रहा है उत्तर प्रदेश में महिला? वो है मायावती जी। आगे बढ़ते हैं, देखिए <clears throat> ये आसान सा प्रश्न है। आपको पता होगा मेरठ अपना खेल कूद के लिए जाना जाता है। आजकल उत्तर प्रदेश में प्रश्नों की प्रवृत्ति बनी है सही सुमेलित नहीं है, ये वाला प्रश्न पूछा जाता है, सही सुमेलित नहीं है। तो इसका क्या मतलब है कि बाकी तीन ऑप्शन आपको पता होने चाहिए कि हाँ ये सब सुमेलित हैं।
ठीक है, मेरठ का तो खैर सबको पता है, खेलकूद का सामान मिलता है। और लखीमपुर खीरी का तो मुझे कुछ आइडिया नहीं है, ये ये उत्तर प्रदेश सेंट्रिक जो भी किताब होगी वहाँ आपको मिल जाएगा। नाभिकीय संलयन रिएक्टरों के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ये देखिए आसान प्रश्न तब है जब आपको नाभिकीय रिएक्टरों के बारे में पता है, कथन टाइप का है। ये वे भारी नाभिकीय के विखंडन के सिद्धांत पर काम करते हैं, ये तो सबको पता होगा। देखिए नाभिकीय जो ऊर्जा है वो दो तरह से होती है, संलयन, nuclear fusion, F U, U से you, unity, और एक होता है विखंडन यानी कि फिजन। ठीक है, तो नाभिकों के विखंडन के सिद्धांत पर काम करती है। साधारणतः उनकी टोकमार्क डिजाइन होती है। अब डिजाइन क्या होती है ये तो मुझे नहीं पता था। वे बहुत अधिक तापक्रम पर काम करते हैं, ये तो बात सही है। देखिए नाभिकीय संलयन रिएक्टरों के विषय में लिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो भारी नाभिकों के विखंडन के सिद्धांत पर काम करते हैं। तो जब संलयन यहाँ लिख दिया है तो विखंडन के सिद्धांत पर कहाँ से काम करेगा, यानी कि पहला ऑप्शन बिल्कुल गलत है। तो पहला ऑप्शन जहाँ जहाँ हो उसको आप माइनस कर दीजिए, ये खत्म कीजिए, ये खत्म कीजिए, ये खत्म कीजिए, आपके पास यही बचता है सिर्फ थर्ड ऑप्शन। देखिए ये प्रश्न बताने का उद्देश्य ये था कि कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको तीनों विकल्प आए, ठीक है, आपको थोड़ा कॉमन सेंस लगाने की ज़रूरत है। यहाँ पर प्रश्न में दिया है नाभिकीय संलयन के रिएक्टर, ठीक है, और पहला ऑप्शन ही दे रहा है कि भारी नाभिकों के विखंडन। अभी मैंने आपको बताया कि दो तरह से नाभिकीय ऊर्जा होती है, संलयन से, विखंडन से, तो दोनों अलग एक ही साथ दोनों कैसे हो जाएंगे, विखंडन एक ही साथ दोनों ऊर्जाएं कैसे हो जाएंगी, संलयन और विखंडन। तो ये कंट्राडिक्टरी यानी कि फर्स्ट ऑप्शन नहीं होगा, फर्स्ट वाला काट दीजिए, बचता है सिर्फ सी, बाकी दो आपको पढ़ने की भी जरूरत नहीं है, आसान सा प्रश्न है। किस स्थान पर मुड़िया पूर्णिमा मेले का आयोजन किया जाता है, ये आप परीक्षावाणी का जो उत्तर प्रदेश स्पेशल आता है उसमें देखेंगे, मिल जाएगा आपको, आसान सा सवाल है। ट्रांजिस्टर का एक महत्वपूर्ण भाग है। देखिए <clears throat> सिलिकॉन और जर्मेनियम, ये आप यही दो मेन ट्रांजिस्टर अर्धचालक जो उसको बोलते हैं सेमीकंडक्टर। अभी हम इसको सौर ऊर्जा वाले में आपको डिटेल में पढ़ाएंगे, सेमीकंडक्टर क्या होते हैं, उसमें पी एन क्या होता है, जे फेट क्या होता है, मॉसफेट क्या होता है, ठीक है। आप तत्व याद रखिए, सिलिकॉन और जर्मेनियम, वाइडली सिलिकॉन यूज होता है, जर्मेनियम कम यूज होता है, लेकिन यहाँ सिलिकॉन ऑप्शन में नहीं है, इसलिए जर्मेनियम ऑप्शन करेक्ट है। ट्रांजिस्टर इसी से बनाया जाता है। फिर देखते हैं, ये आसान सा प्रश्न है, सब उत्तर प्रदेश की किताब में लिखा हुआ है। हल्के रंगीन कपड़ों को गर्मी में वरीयता दी जाती है, हल्के रंग ऊष्मा को कम अवशोषित करते हैं। देखिए <clears throat> गर्मी में वरीयता दी जाती है, आप सबको पता होगा सफेद, सफेद क्या करता है, सारे प्रकाश के सभी सारे प्रकाश को क्या करता है, परावर्तित कर देता है, ठीक है।
लेकिन मतलब मेनली क्या होता है, सफ़ेद को पहना जाता है ना, व्हाइट कलर गर्मियों में पहना जाता है। आपने देखा होगा अरब देशों के लोग ज़्यादातर सफ़ेद कपड़े पहनते हैं, क्यों? क्योंकि प्रकाश का परावर्तन सफ़ेद कलर से सर्वाधिक होता है। सबसे मतलब क्या बोलते हैं, पूरा पूरा जो स्पेक्ट्रम होती है उसको परावर्तित कर देता है। रंगीन कपड़ों को गर्मी में वरीयता क्यों दी जाती है? क्योंकि ऊष्मा के कम अवशोषी हो, सॉरी, हल्के रंगीन कपड़ों को गर्मी में वरीयता दी जाती है। क्या लिखा है? सफ़ेद तथा हल्के रंग के कपड़े, वही तो मैं बता रहा था। हल्के रंग के कपड़े मतलब सफ़ेद रंग के कपड़े। हल्के रंग ऊष्मा को कम अवशोषित करते हैं। मैंने सारी बातें आपको बता दी। हल्के मतलब जो कलर्ड ना हो, यानी कि सफ़ेद। देखिए, आपकी आँखों को वही कलर दिखता है जो पदार्थ से रिफ्लेक्ट होकर के आता है। जो पदार्थ अवशोषित कर लेगा वो नहीं दिखेगा आपको, ऑब्वियस सी बात है। सफ़ेद कलर में क्या होता है, स्पेक्ट्रम होती है सात कलर की ना, विबग्योर, पूरा पूरा विबग्योर को रिफ्लेक्ट कर देता है सातों कलर को। तो सफ़ेद कपड़े आपने देखे होंगे अरब कंट्रीज में, या अरब कोई पिक्चर देखते होंगे तो उसमें अरब कंट्रीज के लोग आते होंगे, वो सब सफ़ेद कपड़ा ही पहनते हैं। सर पे भी आप देखते होंगे सफ़ेद कलर का ही गमछा यूज होता है। तो ये कॉमन सेंस का क्वेश्चन था। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित है? थर्मोरेजिस्टर। थर्मोरेजिस्टर देखिए, थर्मल रजिस्टर, रजिस्टर का मतलब दो तरह, दो चीजें होती हैं। एक तो रेजिस्टेंस होता है जिसका मतलब प्रतिरोध होता है, और रजिस्टर का मतलब स्टोरेज से भी होता है, जिसमें आपको आ, मतलब जैसे मेमोरी है ना, आपके मोबाइल में मेमोरी, तो वो रजिस्टर से बनी होती है, ठीक है। तो जब रजिस्टर किस लिए मेमोरी यूज़ क्यों होता है? क्योंकि इसमें कोई सूचना संग्रहित की जा सके। थर्मामीटर क्या करता है? थर्मामीटर होता है जो ताप मापता है, ठीक है। तो थर्मो रजिस्टर का मतलब ये कि थर्मल यानी कि थर्मामीटर जिस जो ताप को माप करके स्टोर कर सके। स्टोर कौन करेगा? जो इलेक्ट्रॉनिकली एक्टिव होगा, कहीं से पावर मिलेगी उसको तभी तो उसको स्टोर करेगा। तो ये एक आसान सा प्रश्न है। थर्मोरेजिस्टर मतलब इलेक्ट्रॉनिक थर्मामीटर। देखिए, जंक्शन डायोड आवर्धक नहीं होता, जंक्शन डायोड आपका अर्धचालक होते हैं, ट्रांजिस्टर में यूज होते हैं। तो ये ऐसे प्रश्न है, घटना चक्र की विज्ञान की जो पुनरावलोकन की सीरीज है ना, उसमें साफ साफ ये सारी चीजें एक्सप्लेन की हुई हैं। आपका क्या काम क्या है कि आप एक ही जो सब्जेक्ट है ना उसको चार चार पांच पांच बार पढ़ेंगे ना, सारी चीजें आपको क्लियर हो जाएंगी। स्ट्रेटलाइट क्या होता है ये? स्ट्रेटलाइट देखिए, ये एयर पॉकेट है, एयर पॉकेट कह लीजिए, एयरशिप कह लीजिए, एयर मास कह लीजिए, ठीक है, स्टेटेलाइट। तो ये एक ऐसी जानकारी है जो भूगोल की मतलब अच्छी किताबों में मिलती, सामान्य किताबों में नहीं मिलती। ये मेरे हिसाब से कठिन प्रश्न है, अगर आपको ना आए इस तरह के प्रश्न तो छोड़ दीजिएगा, ज़बरदस्ती उसमें मतलब क्या बोलते हैं तुक्का मारने की ज़रूरत नहीं है। अगला प्रश्न में आते हैं, सुमेलित करने के लिए पूछा है <clears throat> हड्डियों में उपस्थित यौगिक, सिरका में उपस्थित दूध का खट्टा होना, आप सबको पता है दूध का खट्टा होना क्या है, लैक्टिक एसिड है ना। तो सी में वन, ये वाला सच्ची सबको आता होगा, सी दूध का खट्टा होना, सी का लैक्टिक एसिड। तो सी में वन कहाँ पे उपलब्ध है, सिर्फ एक ऑप्शन में है, डी ऑप्शन। आसानी से ये सवाल सॉल्व हो जाएगा। फलों का पकना पकना आप सबको पता है, फलों का पकना एथिलीन की वजह से होता है। तो बहुत सारे ऑप्शन रटने जरूरी नहीं है, हाँ विज्ञान की आप किताब में जाएंगे उसमें सब कुछ आपको मिल जाएगा, घटना चक्र में ही सब कुछ दिया हुआ है। ये कित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है, देखिए <clears throat> स्वप्रतिरक्षित रोग, संविवाह, ये सब जो घटना चक्र है विज्ञान की, उसके बायोलॉजी वाले खंड में लिखा हुआ है। क्योंकि ये मतलब कह सकते हैं इसको <coughs> सॉरी, जो विज्ञान की सीरीज है घटना चक्र की, उसमें बायोलॉजी वाला चैप्टर है, बायोलॉजी मतलब कि जीव विज्ञान वाला, वहाँ पर जो मानव के रोग का चैप्टर है, मानव के रोग, इसको तो आप कंठस्थ करके जाइएगा, दो प्रश्न पक्का आएगा। इसी तरह के प्रश्न उसमें से आते हैं घुमा फिरा के इधर का उधर करके। सांप के जहरीले विषदंत होते हैं जो रूपांतरित होते हैं। देखिए ये सब कुछ आपको लूसेंट में भी मिल जाएगा। लूसेंट, लूसेंट की जो साइंस वाली सीरीज है और जो जीएस वाली सीरीज में साइंस चैप्टर है उसमें भी मिल जाएगा। निम्नलिखित में से किसका उपयोग विस्फोटक के उत्पादन में किया जाता है? ग्लिसरॉल का। देखिए ग्लिसरॉल हमने अपनी करंट अफेयर्स की सीरीज में भी बताया था और इम्प्रोवाइज्ड आईईडी बताया था ना, इम्प्रोवाइज्ड एक्सप्लोसिव डिवाइस, उसमें भी हमने बताया था ग्लिसरॉल का यूज होता है। कार्बनिक कंपाउंड है, सामान सब मतलब बहुत सामान सा प्रश्न है, ये सब आपको मिल जाएगा, लूसेंट में मिल जाएगा। मच्छरों के बारे में देखिए, आपको पता है कि आपको जो ये मलेरिया और ये सब होता है, ये सब मादा एनिफिलिस मच्छर से होता है, मादा एनिफिलिस मच्छर से होता है। और मतलब कॉमन सेंस भी आप अपना कुछ यूज करिए इस प्रश्न में, आसानी से प्रश्न सॉल्व हो जाएगा। केवल नर रक्त चूसते हैं, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। अगर सिर्फ नर काम करेंगे तो फिर सृष्टि चल ही नहीं पाएगी, तो ये तो ऑप्शन ही गलत हो जाएगा।
मादा पौधों का रस चूसती है, भी गलत है, पौधों से तो कोई भी मच्छर रस ही नहीं चूसता है। तो एक और तीन गया, तो अब एक और तीन जहाँ जहाँ है उसको काटते चलिए। देखिए तीन तो यहाँ है, ख़त्म करिए इसको, एक यहाँ है, इसको ख़त्म करिए। आपके पास विकल्प बचता है दो और चार और दो और पाँच, यानी कि दो दोनों में कॉमन है, दो दोनों में कॉमन है तो मतलब दो को आप यहाँ पे मार्क कर लीजिए कि ये तो सही होना ही चाहिए। अब बचता है चार और पाँच। मादा की अपेक्षा नर के डहने बड़े होते हैं, नर की अपेक्षा मादा के डहने बड़े होते हैं। देखिए इस तरह की चीज़ें किसी को नहीं आती हैं, विश्वास मानिए किसी को नहीं आती, जब तक कि वो बायोलॉजी में या जूलॉजी बॉटनी में या डॉक्टर ना हो, एमबीबीएस। नॉर्मल आदमी जो हम लोगों की तरह से एग्जाम देने जा रहा है उसको ये चीज़ें नहीं आती हैं। तो इस, इस ऐसी दशा में क्या करें, ऐसी दशा में कॉमन सेंस का यूज करें। जब केवल मादा रक्त चूसती है तो मादा के ही डने बड़े होंगे, कॉमन सेंस की बात है ना, तो आप आसानी से इसको दो से पाँच लगा सकते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किसका उपयोग दिया सलाई के निर्माण में किया जाता है? लाल फास्फोरस। ये एकदम आउट क्वेश्चन है, हर बार पूछा जाता है, याद कर लीजिए। आपको हर एग्जाम में ये पूछा, क्वेश्चन पूछा जाता है और लूसेंट और सब में दिया भी हुआ है घटना चक्र में। कौन सा सही सुमेलित नहीं है, ये भी आसान प्रश्न है, घटना चक्र में भी दिया हुआ है, वाणी में भी दिया हुआ है, बहुत आसान सा। दुग्ध का प्रोटीन क्या होता है, सुमेलित नहीं है पूछा है ना। तो देखिए आजकल प्रश्नों की प्रवृत्ति सुमेलित नहीं वाली अधिक बढ़ गई है यूपीपीसीएस में। तो आप ये याद करके चलिए, आपको सब कुछ ऐसी टाइप की चीज़ें, बायोलॉजी की चीज़ें सब कुछ याद करके चलनी है। बाकी जो प्रश्न बचे हैं उसको अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। अभी साठ तक प्रश्न हो गए, अभी के लिए इतना ही। Thank you so much.